Welcome दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आर के पावर न्यूज़ में। जैसा कि दोस्तों हम आपको मौसम की जानकारी टाइम टू टाइम अपडेट कराते रहते हैं। और दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। और दोस्तों अभी आई ताज़ा सबसे बड़ी राजस्थान में मौसम को लेकर सबसे बड़ी ताज़ा खबर हम आपको दिखा रहे हैं। दक्षिण पूर्वी राजस्थान के कई हिस्सों में बारह से दस से बारह सितंबर तक अति भारी भयंकर की चेतावनी जारी कर दी गई है। वहीं उदयपुर और कोटा संभाग के हिस्सों में बरसेगा बहुत ही भयंकर पानी। और दोस्तों बता दें हम राजस्थान के दक्षिणी और पूर्वी हिस्सों में अगले तीन दिनों तक भारी बारिश की अलर्ट जारी कर दिया गया है। बारह सितंबर तक भारी बारिश की चेतावनी देखते हुए उदयपुर व कोटा संभाग के कुछ जिलों में प्रशासन को भी आगाह कर दिया गया है। वहीं इन जिलों में मध्यम से हल्की और किन्हीं जिलों में मध्यम से भारी बारिश देखने को मिल सकती है। और दोस्तों बता दें प्रशासन को भी लगा दिया गया है। Mausam vibhag के केंद्र जयपुर के मुताबिक आगामी दिनों में उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, राजसमंद, सिरोही, चित्तौड़गढ़ व झालावाड़ जिले के कई हिस्सों में तेज बारिश का पूर्ण अनुमान लगाया है। और बता दें दोस्तों इस सर्कुलेशन सिस्टम की वजह से बना है। Mausam vibhag केंद्र के डायरेक्टर राधेश्याम शर्मा ने बताया है कि एक सर्कुलेशन सिस्टम मध्य प्रदेश और आसपास के पूर्वी राजस्थान के ऊपर बना हुआ है, जो समुद्र तल से सात पॉइंट छः किलोमीटर ऊपर की विस्तृत है। वह ऊंचाई के साथ दक्षिणी पूर्वी दिशाओं की ओर झुका हुआ है। धन्यवाद दोस्तों।